हेलो दोस्तों, मैं अजीत चौहान स्वागत करता हूं आपकी अपनी YouTube channel SSC coaching classes में। देखिए दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे reasoning reasoning के पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं। देखिए दोस्तों, ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। Reasoning का पार्ट नंबर अट्ठावन है, ठीक है दोस्तों, और ऐसे प्रश्न आपको बहुत ही कम लोग बताते होंगे, इसलिए हम इस वीडियो को लेकर आए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन में क्या दिया, दिए गए अक्षर श्रृंखलाओं को पूर्ण कीजिए। देखिए दोस्तों, क्या करना है, हमें इसे पूरा करना है और क्वेश्चन मार्क हमारे यहीं पर है, ठीक है, और चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों, पहले तो हम संख्या का श्रृंखला पूरा करते थे, ठीक है। अब क्या करना है, हमें ये अक्षर का, ठीक है, ये अक्षर का पूरा करना है। देखिए दोस्तों, इसे हम बहुत ही सिंपल तरीके से सॉल्व करेंगे और ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है जो आपके एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। तो चलिए दोस्तों, हम इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। देखिए पहले क्वेश्चन में क्या दिया है, B C F G J K और क्वेश्चन मार्क, ठीक है। देखिए दोस्तों, हम इनमें से कौन सा स्टेप अपनाएं कि हमारा क्वेश्चन मार्क पर कोई एक ऑप्शन आ जाए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हम इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। देखिए पहले क्या करेंगे, जब भी कोई श्रृंखला, ठीक है, जब भी कोई श्रृंखला अक्षर में दी हुई हो तो पहले उसे क्या करेंगे, हम संख्या में कन्वर्ट करेंगे। क्या करेंगे, संख्या में कन्वर्ट, ठीक है। तो हम चलिए इससे पहले संख्या में कन्वर्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको तो पता ही होगा कि ए बी सी डी में छब्बीस अक्षर होते हैं पूरे के पूरे, ठीक है। जैसे कि ए, ए स्थान पे क्या पड़ता है, एक, ठीक है, और बी स्थान पे दो, ठीक है। उसी प्रकार बी, बी किस स्थान पर पड़ेगा, दो। तो हम पहले हम इस अंक में कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए दोस्तों, बी किस स्थान पे आता है, दो, यानी कि बी दो नंबर पे आता है, ठीक है, और सी तीन नंबर पे आता है, ठीक है, और एफ छः नंबर पे आता है, और जी सात नंबर पे आता है, ठीक है, और जे दस स्थान पे आता है, ठीक है, और के ग्यारह, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हम इसे अब सॉल्व करेंगे। देखिए पहले हमने क्या किया, पहले हमने इसका अंक में कन्वर्ट कर लिया, अब इसकी श्रृंखला बनाएंगे। देखिए इसमें श्रृंखलाएं कैसे चल रही है। देखिए दोस्तों, दो में क्या किया है, दो में एक जोड़ दिया है तो क्या हो गया है, तीन हो गया है, ठीक है। फिर तीन में क्या जोड़ा है, तीन में तीन जोड़ा है तो छः हो गया है, ठीक है। अब क्या किया है, देखिए तीन में तीन जोड़ा छः हो गया है, अब छः में प्लस एक जोड़ा है तो कितना हो गया है, सात हो गया है, ठीक है। अब सात में प्लस तीन जोड़ेगा तो कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, ठीक है। अब क्या किया है, दस में प्लस एक कर दिया है तो ग्यारह। देखिए इसमें कैसे श्रृंखलाएं चल रही है, पहले एक जोड़ा, ठीक है, उसके बाद तीन जोड़ा, फिर एक जोड़ा, फिर तीन जोड़ा, फिर एक जोड़ा। तो हम क्या जोड़ेंगे, तीन जोड़ेगा ना, ठीक है, क्या जोड़ेंगे, तीन जोड़ेंगे। तो अगर हम ग्यारह में तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा चौदह। कितना हो जाएगा, और चौदह होगा ना, तो चौदह किस नंबर पर पड़ता है, यन, यन नंबर पर पड़ता है, ठीक है। यानी कि अक्षर हमारा क्या आ जाएगा, यन। ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ है, सी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों इसमें श्रृंखलाएं कैसे चली, पहले इन अक्षरों का हम अंक में कन्वर्ट कर लिए, ठीक है। तो पहले कैसे हमने दो में एक प्लस किया तीन हो गया, ठीक है। तीन में प्लस तीन किया तो छः हो गया, फिर उसके बाद एक जोड़ा तो सात हो गया, फिर उसके बाद तीन जोड़ा तो दस हो गया, फिर उसके बाद एक जोड़ा तो ग्यारह हो गया, फिर हमने ग्यारह में प्लस तीन जोड़ा तो चौदह हो गया। चौदह नंबर पे क्या आता है, यन आया, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है हमारा यन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ यह प्रश्न बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ गए होंगे। देखिए दोस्तों ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आए तो आप लोग बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दूसरे में क्या है, दिए गए अक्षर श्रृंखला में खाली स्थान पर कौन सा अक्षर भरा जाएगा। देखिए दोस्तों खाली स्थान हमारा दो दिया हुआ है, ठीक है, और इन्हीं में से किसी एक ऑप्शन को हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों इसे भी हम क्या करेंगे, पहले इसे भी पहले हम संख्या में कन्वर्ट करेंगे। इन सभी अक्षरों को हम संख्या में कन्वर्ट करेंगे तभी हम इस श्रृंखला को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इसे सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों क्या करेंगे, पहले सी दिया है, पी ठीक, ठीक है, पहले सी दिया है, फिर स्मॉल ई दिया है, फिर कैपिटल जी दिया है, फिर स्मॉल आई दिया है, फिर कैपिटल के दिया है, ठीक है। तो हम इसी तरह से सॉल्व करेंगे। देखिए कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए सी, सी किस नंबर पड़ता है, तीन, ठीक है, किस तीन नंबर पड़ेगा, क्योंकि आपको पता होगा ए बी सी डी में छब्बीस अक्षर होते हैं, ठीक है, और छब्बीस अक्षर होते हैं, उसमें सी किस स्थान पड़ता है, तीन, ठीक है, तो यहाँ पर दिया हुआ है तीन, ठीक है, और ई किस स्थान पड़ता है, वो पड़ता है पाँच, ठीक है, और जी सात, ठीक है, और आई नौ और के ग्यारह। तो हमने क्या किया, पहले इसे संख्या में कन्वर्ट कर लिया। देखिए दोस्तों अब इसमें कैसे श्रृंखलाएं चल रही हैं, यही हमें सॉल्व करना है। देखिए इसमें क्या किया है, तीन में प्लस दो कर दिया है तो क्या हो गया है, पाँच हो गया है, ठीक है। तीन में प्लस दो कर दिया है तो पाँच हो गया है, फिर पाँच में प्लस दो कर दिया है तो कितना हो गया है, सात हो गया है, फिर सात में प्लस दो कर दिया है तो कितना हो गया है, नौ हो गया है, ठीक है, कितना हो गया नौ, और फिर नौ में दो प्लस कर दिया है तो कितना हो गया ग्यारह, ठीक है। अब ग्यारह में प्लस दो करेगा तो कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। लेकिन तेरह कौन सा होगा, वो होगा स्मॉल वाला। क्यों? क्योंकि देखिए पहले कैपिटल है, फिर स्मॉल है, फिर कैपिटल है, फिर स्मॉल है, फिर कैपिटल है, तो यहाँ पर स्मॉल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर स्मॉल यम भरा जाएगा। उसके बाद हम क्या, यहाँ पर यम तेरह नंबर पड़ता है ना, अगर हम तेरह में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, पंद्रह, और पंद्रह पंद्रह किस नंबर पे आता है, वो आता है ओ, किस स्थान पे, ओ, ए बी सी डी में ओ स्थान पर पंद्रह आता है। तो यहाँ पर क्या भरा जाएगा, यहाँ पर कैपिटल ओ भरा जाएगा, ठीक है। तो क्या भरा जाएगा, कैपिटल ओ। तो देखिए क्या आ गया, स्मॉल एम और कैपिटल ओ। देखिए किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। देखिए दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हमारा सी हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने क्या किया, ऐसे प्रश्न को पहले जब भी अक्षर में कोई प्रश्न दिया हो तो उसे हम क्या करेंगे, पहले उसे संख्या में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसे सॉल्व करेंगे। देखिए हमने अक्षर में कन्वर्ट किया और इसे सॉल्व किया तो हमारा क्या आ गया, यम और ओ आ गया, स्मॉल यम और कैपिटल ओ। तो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ ये भी प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। अगर ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आए तो आप लोग बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीन में क्या दिए गए अक्षर श्रृंखला में रिक्त स्थान पर क्या भरा जाएगा। देखिए दोस्तों रिक्त स्थान हमारा यहीं पर है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या दिया है, वी एफ के क्यू और खाली स्थान, ठीक है, इसी को हमें सॉल्व करना है। देखिए दोस्तों हमने आपको बताया है कि जब भी ऐसे प्रश्न आए तो हम क्या पहले इसे संख्या में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद इसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम पहले इसे संख्या में कन्वर्ट करते हैं। देखिए दोस्तों बी किस नंबर पड़ता है, दो, ठीक है, और एफ छः नंबर पड़ता है, ठीक है, और के ग्यारह नंबर पड़ता है, ठीक है, और क्यू सत्रह नंबर पड़ता है। तो अब क्या किया हमने, इसे संख्या में कन्वर्ट कर लिया। अब देखिए दोस्तों इसमें श्रृंखलाएं कैसे चलेंगी। देखिए दोस्तों इसे संख्या में कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं, जब आपको पता होगा कि ए बी सी डी में छब्बीस अक्षर होते हैं। मान लीजिए यम नंबर पर क्या पड़ेगा, बताइए, यम नंबर क्या पड़ेगा, वो तेरह पड़ेगा, ठीक है। यानी कि यम नंबर आज सभी सभी ए से लेकर जेड नंबर तक आपको याद करने होंगे, तभी ऐसे प्रश्न आप सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इसे अब सॉल्व करते हैं। देखिए बी, बी में दो है, ठीक है, तो और एफ छः है। देखिए दो में क्या किया है, चार जोड़ दिया है, क्या जोड़ा है, चार जोड़ा है, तो कितना हो गया, छः हो गया है, ठीक है। और छः में क्या जोड़ा है, छः में पाँच जोड़ा है तो ग्यारह हो गया, ठीक है। अब ग्यारह में क्या जोड़ा है, ग्यारह में प्लस छः जोड़ा है, यानी कि एक एक स्टेप बढ़ता चला गया। दो में क्या किया, चार जोड़ा तो छः हो गया, और छः में क्या जोड़ा, पाँच। देखिए पहले चार उसके बाद पाँच, यानी कि एक स्टेप बढ़ गया, ठीक है, तो क्या हो गया, ग्यारह, ठीक है। और ग्यारह में छः जोड़ा, इसमें भी एक स्टेप बढ़ गया तो यहाँ सत्रह हो गया। तो अब यहाँ पर एक स्टेप बढ़ेगा तो क्या यहाँ पर क्या जोड़ेगा, सात जोड़ेगा, क्या जोड़ेगा, सात जोड़ेगा। तो सात जोड़ेगा अगर सत्रह में तो क्या आएगा, वो आएगा हमारा चौबीस। क्या आएगा, चौबीस। चौबीस नंबर पे क्या पड़ता है, यक्स पड़ता है, क्या पड़ता है, यक्स पड़ता है। तो देखिए यहाँ पर यक्स भरा जाएगा। और ऑप्शन नंबर किस में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, ठीक है। देखिए हमने क्या किया, पहले इन सभी अक्षर को अंक में कन्वर्ट किया, ठीक है, फिर इसे श्रृंखला बनाई। तो इसमें पहले में चार, फिर दूसरे में पाँच, तीसरे में छः, तो इसमें सात, यानी क्रम वाइज चलता गया, ठीक है। तो हमने क्या जोड़ा, सात जोड़ा, तो हमारा क्या आया, चौबीस आया। और चौबीस नंबर पे क्या पड़ता है, यक्स पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है यक्स, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों ये प्रश्न भी आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर चार, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार में क्या दिया है, दिए गए श्रृंखला में रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर दो दो रिक्त स्थान दिए हुए हैं, ठीक है, इन्हीं को हमें सॉल्व करना है और चार ऑप्शन भी दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों आज हमने एक ही टाइप के प्रश्न बताए हैं ताकि ऐसे प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएँ। देखिए दोस्तों अब क्या करेंगे, अब हम इसे सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, हमने आपको बताया था जब भी ए अक्षर दिए हुए हैं ए बी सी डी में, तो हम पहले इसे संख्या में कन्वर्ट करेंगे। अब संख्या में पहले हम कन्वर्ट कर लेंगे, उसके बाद इसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम इसे पहले संख्या में कन्वर्ट करते हैं। देखिए आपको पता होगा जेड किस स्थान पर पड़ता है, छब्बीस, जेड छब्बीस नंबर पड़ता है और यक्स चौबीस नंबर पड़ता है, ठीक है, और वी बाईस नंबर पड़ता है और टी बीस नंबर पड़ता है, ठीक है, और आर आर किस नंबर पड़ेगा, अट्ठारह, ठीक है। देखिए आने की जेड छब्बीस नंबर पे, यक्स चौबीस, वी बाईस और टी बीस, आर अट्ठारह, ठीक है। तो हमने क्या कर लिया, इसे संख्या में कन्वर्ट कर लिया। देखिए दोस्तों अब क्या करेंगे कि हमारे खाली स्थान पे कोई दो ऑप्शन आ जाए, ठीक है, यानी कि इसमें से एक ऑप्शन आए और दो संख्याएं आए, ठीक है। देखिए क्या करेंगे, देखिए क्या किया है, छब्बीस में माइनस दो कर दिया है तो क्या आ गया है, चौबीस, ठीक है। देखिए अब यही स्टेप सब में फॉलो होगा तभी हमारा आंसर आएगा। तो अब क्या करेंगे, देखिए चौबीस में भी माइनस दो कर दिया है, ठीक है, तो बाईस हो गया, और बाईस में भी माइनस दो कर दिया है, बाईस में भी दो माइनस कर दिया है तो बीस हो गया है, और फिर बीस में भी दो माइनस कर दिया है तो अट्ठारह हो गया है, ठीक है। अब क्या करेगा, अब अट्ठारह में से दो माइनस करेगा तो क्या आएगा, अट्ठारह में से दो माइनस करेगा तो क्या आएगा, सोलह आएगा, और सोलह किस स्थान पर पड़ता है, पी, यानी कि पी सोलह नंबर पड़ता है, ठीक है, सोलह नंबर पड़ता है। तो यहाँ पर क्या भरा जाएगा, पी भरा जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, पी सोलह नंबर में आया, ठीक है। अब सोलह में से अगर हम दो घटाएंगे तो क्या बचेगा, चौदह, क्या बचेगा, और चौदह, और चौदह नंबर पे क्या आता है, यन, ठीक है, क्या आता है, यन। तो यहाँ पर क्या भरा जाएगा, यन, यानी कि पहले में पी भरा जाएगा और दूसरे में यन। किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने क्या किया, पहले इन अक्षरों को अंक में कन्वर्ट किया, फिर श्रृंखला इसमें क्या हुआ, दो दो माइनस करते चले गए, ठीक है, और हमारी संख्याएं प्राप्त हो गई। तो क्या आया, पी और एन अक्षर आया, तो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पाँच, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या दिया, दिए गए विकल्पों में अक्षर संख्याएं कौन सी भरी जाएंगी। देखिए दोस्तों चार विकल्प दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक विकल्प को भरना है, ठीक है। और देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या दिया है, जी I L P, ठीक है। देखिए दोस्तों हमने सभी ऐसे ही प्रश्न बताए हैं, ठीक है, आप भी इसे सॉल्व कर सकते हैं वीडियो को स्किप करके, यानी कि रोक करके। तो पहले आप सॉल्व कर लीजिएगा, अगर आपको सॉल्व करना नहीं आएगा तो आप वीडियो को देखिएगा। तो चलिए दोस्तों हम इसे सॉल्व करते हैं।
देखिए पहले हमने क्या किया है, ठीक है, हमने पहले सभी वीडियो में क्या किया है, पहले सभी इन अक्षरों को अंक में कन्वर्ट किया है, ठीक है। तो हम इसे भी अंक में ही कन्वर्ट करेंगे। तो चलिए दोस्तों इसे अंक में कन्वर्ट करते हैं। तो अंक में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा, देखिए दोस्तों जी, जी किस नंबर पड़ता है, सेवन, ठीक है। और आई किस स्थान पड़ता है, वो पड़ता है नाइन, ठीक है। और यल किस स्थान पड़ता है, वो पड़ता है बारह, ठीक है। और पी किस स्थान पड़ता है, सोलह, ठीक है। तो हमने आपको बताया है ना कि पहले इसे क्या करना है, संख्या में कन्वर्ट करना है, और कैसे ये भी आपको बताया है कि ए बी सी डी में कितने अक्षर होते हैं, छब्बीस अक्षर होते हैं, और जिन जिन स्थान पे कौन कौन सा कौन कौन सा अक्षर पड़ता है वही हमें याद करना है। तो आप ये याद कर लीजिएगा, तभी ऐसे प्रश्न सॉल्व कर सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, देखिए दोस्तों इसमें कैसे श्रृंखला चल रही है। देखिए सात में क्या किया है, सात में दो जोड़ा है तो नौ हो गया है। नौ में क्या किया है, नौ में तीन जोड़ा है तो बारह हो गया है। और बारह में क्या किया है, चार जोड़ा है तो सोलह हो गया है। यानी कि देखिए स्टेप बाय स्टेप चल रहा है, पहले दो, उसके बाद तीन, उसके बाद चार, पहले दो जोड़ा फिर तीन जोड़ा फिर चार। अब क्या जोड़ेगा, अब तो पाँच जोड़ेगा। क्यों जोड़ेगा, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप जोड़ेगा, ठीक है। तो पहले दो तीन चार पाँच, अब सोलह में पाँच जोड़ेंगे तो क्या आएगा, इक्कीस आएगा, ठीक है। और इक्कीस स्थान पर क्या पड़ता है, यू, क्या पड़ता है, यू पड़ता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर किसमें दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने सभी एक ही टाइप के प्रश्न बताए हैं, तो आपको मैं उम्मीद करता हूँ ये सभी प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।